प्रैक्टिकल किया था थॉमसन एक्सपेरिमेंट ने। तो JP Thomson in 1928 performed similar experiment with thin gold foil in place of nickel crystal. उसने ये सारा प्रैक्टिकल सेम किया, यहाँ पे गोल्ड निकल क्रिस्टल की जगह क्या ले लिया, गोल्ड। यहाँ पे उसने गोल्ड का ले लिया। And observe diffraction pattern as before. This confirm the wave nature of the electron, और उसने वेव नेचर को कंफर्म कर दिया। Diffraction pattern were also observe with proton, neutron, hydrogen atom. मतलब ये डिफ्रैक्शन पैटर्न है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, हाइड्रोजन के साथ भी फाइंड आउट किया गया और ये कंफर्म किया गया कि ऑल मटेरियल पार्टिकल्स है वो वेव करेक्टर भी शो करते हैं। It means all material particle show dual character, it show particle character as well as a wave character. उसके बाद हमने किया था significance of de Broglie relationship. जो de Broglie relationship है उसका सिग्निफिकेंस क्या है। Although the dual character of matter is applicable to all material object, but is significant for the microscopic body only. मतलब जो जो ड्यूल नेचर है मैटर है वो मटेरियल ऑब्जेक्ट पे एप्लीकेबल है, सिग्निफिकेंट है, बट इस सिग्निफिकेंट सिर्फ किसके लिए है, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए है। मतलब for large bodies the wavelength associated waves are very small and cannot be measured by any available method. Therefore, the particle practically these body are said to have no wavelength. Thus, any material body in motion can have wavelength but immeasurable or significant only for microscopic body such as electron, proton, atom or molecule. मतलब ये जो ड्यूल कैरेक्टर का था वो सिर्फ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के लिए एप्लीकेबल है। अगर हम लार्ज बॉडीज लेते हैं तो वहाँ पे जो वेवलेंथ रहती है वो इतनी स्मॉल होती है कि उसे हम कोई भी नॉन मेथड से फाइंड आउट नहीं कर सकते थे। तो यहाँ पे उन्होंने एक एग्जांपल ली, जैसे वेवलेंथ ऑफ इलेक्ट्रॉन है विद मास, इलेक्ट्रॉन का मास कितना nine point one one into ten to power minus thirty one kilogram है, वो किसके साथ मूव कर रहा है, velocity ten to power six metre per second के साथ वेलोसिटी कर रहा है, ठीक है। और इसका कितनी आई है वेवलेंथ, इसको सॉल्व करने के बाद H upon M V, Planck constant की वैल्यू है six point six three into ten to power minus thirty four kilogram metre square per second. Mass की nine point one one into ten to power minus thirty one kilogram, velocity की ten to power six metre per second. जब सारी चीज को सॉल्व करते हैं तो लैम्डा की वैल्यू कितनी आती है, seven point two eight into ten to power minus ten metre. This wavelength associated with moving electron is of the same order that of the X-ray. मतलब जो वेवलेंथ यहाँ पे हमारी वैल्यू आई है वो किसके सेम ऑर्डर की है, एक्सरे के सेम ऑर्डर की है, और उसको इजिली मेजर किया जाता है। बट अगर हम उसी वेवलेंथ को एसोसिएट करते हैं ए बॉल से, ए बॉल आपको पता है बॉल की शेप होती है बहुत सारी बिग शेप होती है। फॉर एग्जाम्पल उसका बॉल का वे कितना टेन ग्राम है और कितनी वेलोसिटी से मूव कर रही है, ten is to power six से।
तो उसकी वेवलेंथ की वैल्यू कितनी आ रही है? Six point six three into ten to power minus thirty eight. यहाँ पे माइनस थर्टी एट है, यहाँ पे माइनस टेन है, ठीक है। This wavelength is shorter than any electromagnetic radiation. ये जो वेवलेंथ है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से कम है और उसे कोई भी नॉन मेथड से मेजर नहीं कर सकते, इसलिए it is difficult to grasp the idea of wave associated with moving ball. इसलिए इसको, अ, मतलब मतलब जो मूविंग बॉल के साथ जो वेव भी एसोसिएटेड हो रही है, इस चीज को मानना मुश्किल है। In other word we can say that ball does not have wave character. तो हम यही कहेंगे कि जो बॉल है उसके साथ वेव्स एसोसिएट नहीं है। Thus for other large bodies also associated with waves but their wavelength are too small to be convenient method. मतलब इसी, इसी तरह की जो और लार्ज बॉडीज है वो भी वेव्स के साथ एसोसिएटेड होती है, पर उनकी जो वेव्स है इतनी स्मॉल होती है कि उसे कोई भी मेथड से मेजर नहीं कर सकते। इसलिए जो डुअल कैरेक्टर ऑफ मैटर है वो किसके साथ एप्लीकेबल है? सिर्फ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल के साथ एप्लीकेबल है, मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल के साथ ये एप्लीकेबल नहीं है।